जय हिंद, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं Arthvardhan चैनल में। Sundaram Mutual Fund अपना एक नया NFO लॉन्च करने जा रहा है, जो कि है Sundaram Multi Asset Allocation Fund. ये NFO फिफ्थ जनवरी से ओपन हो जाएगा और नाइनटीन जनवरी से क्लोज हो जाएगा। अगर कोई ऐसा इन्वेस्टर है जिसको शांति से बैठ के डिसेंट रिटर्न पाने की इच्छा हो तो वो इस फंड से अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकता है। इस वीडियो में मैं इस NFO की सारी डिटेल्स आपको बताने वाला हूं। मार्केट के हमेशा चार फेज रहते हैं, कॉन्ट्रैक्शन, रिकवरी, एक्सपांशन और स्लो डाउन। यहाँ पर अगर एसेट्स को अच्छी तरीके से मैनेज किया जाए तो बहुत ही शानदार रिटर्न निकल के आ सकता है और साथ में यहाँ पर जो वॉलेटिलिटी होती है उसको भी मैनेज किया जा सकता है और अपने जो एसेट्स होते हैं, मतलब जो इन्वेस्टमेंट होता है, उसको सेफ और सिक्योर भी रखा जा सकता है। तो जब मार्केट कॉन्ट्रैक्शन से रिकवरी की तरफ जा रहा होगा उस समय डेट को यूज़ किया जाएगा। रिकवरी से एक्सपांशन की तरफ जा रहा होगा तो उस समय इक्विटी को यूज़ किया जाएगा और एक्सपांशन से स्लो डाउन की तरफ जा रहा होगा तो उस समय मैनेज करने के लिए गोल्ड को यूज़ किया जाएगा और स्लो डाउन के बाद फिर से जब कॉन्ट्रैक्शन शुरू होगा तो वहां पर इक्विटी को फिर से यूज़ किया जाएगा। इसी तरीके से चारों अलग-अलग फेज के अंदर तीन अलग-अलग टाइप के एसेट्स को यूज़ करके पोर्टफोलियो को मैनेज किया जाएगा। यहाँ पर मल्टी एसेट फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करने से हमें बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे कि अगर हम मल्टी एसेट एलोकेशन फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारा जो इन्वेस्टमेंट होता है वो डाइवर्सिफाइड होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, अपना इन्वेस्टमेंट तीन जगह पे होगा, गोल्ड में होगा, इक्विटी में होगा और साथ में डेट में भी होगा। यहाँ पर टाइमिंग की भी कोई यहाँ पर चिंता करने की ज़रूरत नहीं रहती है और साथ में यहाँ पर एलोकेशन एक प्रोसेस के थ्रू किया जाता है। यहाँ पर टैक्सेशन में भी बेनिफिट मिलता है क्योंकि यहाँ पर गोल्ड के अंदर भी इन्वेस्टमेंट होता है। अगर मैं यहाँ पर एलोकेशन की बात करूँ तो इक्विटी के अंदर यहाँ पर 65% से लेके 80% जितना asset allocaion रहने वाला है। फिक्स्ड इनकम के अंदर यहाँ पर मिनिमम 10% से लेके मैक्सिमम 25%, गोल्ड के अंदर यहाँ पर 10% से लेके मैक्सिमम 25% जितना asset allocaion हमें इस फंड के अंदर देखने को मिल सकता है। अगर मैं यहाँ पर इक्विटी के अंदर इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटजी के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर 50 से लेके 60 स्टॉक्स जितने ही यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। यहाँ पर जो वॉलेटिलिटी होती है उसको मैनेज करने के लिए यहाँ पर लार्ज कैप के अंदर 75% से लेके 80% जितना इन्वेस्टमेंट रहने वाला है और यहाँ पर अच्छा रिटर्न निकालने के लिए मिड कैप को भी यहाँ पर यूज़ करेंगे। साथ में यहाँ पर स्टॉक सिलेक्शन का जो क्राइटेरिया है वो यहाँ पर बॉटम अप रहने वाला है और यहाँ पर अलग-अलग सेक्टर्स के अंदर भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट होने वाला है। कोई भी एक स्पेसिफिक सेक्टर नहीं रहेगा, अलग-अलग सेक्टर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करके डाइवर्सिफिकेशन किया जाएगा।
गोल्ड के अंदर इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी के बारे में बात करूं तो यहाँ पर लार्ज लिक्विड ईटीएफ के अंदर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। ईटीएफ के बारे में हम सबको पता है कि इसके अंदर expense ratio बहुत ही कम रहता है, इसी के कारण ईटीएफ्स को यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं इन्वेस्टमेंट के लिए। यहाँ पर गोल्ड के अंदर जो एक्सपोजर रहने वाला है वो 20% से लेकर 25% जितना रहेगा। और अगर गोल्ड की यहाँ पर जो एवरेजिंग की बात करें तो यहाँ पर जो पैसा जो डिप्रिशिएट होता है, अपना आईएनआर जो डिप्रिशिएट होता है, उसके अगेंस्ट में हमें 3-4% जैसा मिल जाता है। और अगर यहाँ पर पोर्टफोलियो का रिस्क मैनेजमेंट की बात करें तो गोल्ड सबसे बेस्ट ऑप्शन है। और अगर हम फिक्स्ड इनकम की स्ट्रेटेजी के बारे में बात करें तो यहाँ पर हाई क्वालिटी पेपर्स को यूज़ करेंगे, जैसे कि ट्रिपल ए रेटेड बॉन्ड्स को, और यहाँ पर जी सेक को भी यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं इन्वेस्टमेंट के लिए। Sundaram multi asset allocation fund ये NFO फिफ्थ जनवरी को ओपन हो जाएगा और नाइनटीन्थ जनवरी को क्लोज हो जाएगा। इस फंड का बेंचमार्क रहने वाला है Nifty 500 T R I sixty five percent, Nifty short duration debt index ten percent, domestic price of gold twenty five percent. और इस फंड का exit load रहेगा one percent for one year. मतलब अगर आप अपने पैसों को एक साल के बाद रिडीम करते हो तो आपको किसी भी तरीके का exit load नहीं लगेगा। लेकिन अगर आप अपने पैसों को with in one year redeem करते हो तो आपको वन परसेंट जितना exit load पे करना पड़ेगा। इस फंड का इनिशियल NAV 10 रहेगा और expense ratio जैसे ही फंड लॉन्च हो जाएगा वैसे आपको पता चल जाएगा। ये एक ओपन एंडेड कैटेगरी का फंड रहने वाला है, मतलब आप इस फंड के अंदर कभी भी अपने पैसों को इन्वेस्ट कर सकते हो और कभी भी अपने पैसों को रिडीम कर सकते हो। ये रेगुलर और direct दोनों ही मोड में अवेलेबल रहेगा। इसमें ग्रोथ और डिविडेंड दोनों ही ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। अगर आपको अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना है तो आप S I P, lump sum, S W P या स्ट्रिप चारों में से किसी भी मोड में अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो लमसम मोड में मात्र हंड्रेड रुपीज़ से आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो, या फिर अगर आपको अपनी एस I P start करनी है तो मात्र फाइव हंड्रेड रुपीज़ से आप अपनी एस I P start कर सकते हैं। अगर आपको अपने पोर्टफोलियो को फ्री में रिव्यू करवाना है तो नीचे मैंने अपना नंबर दिया हुआ है, वहाँ पर आप कभी भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो। अगर आपको भी इस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। साथ में आप यहाँ पर insurance, FD, pre IPO, PMS और डिबेंचर्स जैसे अलग-अलग ऑप्शंस को भी चेकआउट कर सकते हैं। अब मेरा क्या मानना है इस फंड के बारे में वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, अगर कोई ऐसा डिफेंसिव इन्वेस्टर है जिसको मार्केट की वॉलेटिलिटी की ज़्यादा चिंता किए बिना आराम से अपना रिटर्न कमाते रहना है तो वो इस फंड के थ्रू अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो भी आप इस फंड के थ्रू अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपने और भी कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो आप इस फंड के थ्रू अपना इन्वेस्टमेंट करके डाइवर्सिफिकेशन कर सकते हैं।
ये फंड शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल भी नहीं है और फिर भी आपको इन्वेस्टमेंट से पहले अपने एडवाइज़र से ज़रूर बात करनी चाहिए। अगर आपको इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग किसी भी तरीके के क्वेश्चन है तो आप हमें Telegram, Twitter और Instagram पर फॉलो करके अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.